चंदर्यान टू सिर्फ एक अंत्रिक्ष मिशन नहीं था बल्कि ये करोडों भारतियों की दिल की धड़कन था ये धड़कन उस समय थम गई जब चंदर्यान टू के लेंडिंग के समय इसका इसरो से संपर्क तूट गया मगर इसरो सुरू से ही कहता आया है कि हम चंदर्यान टू मिशन में लगबग 98 फीस्टी सफल हुए हैं इसरो इसलिए ऐसा कह रहा है क्यूंकि चंदर्यान टू का और्वीटर अभी भी सही तरीके से काम कर रहा है और चांद की परिकर्मा करते हुए अपने बैग्यानिक परयो लोगों को अंजाम भी दे रहा है हाल ही में और वीटर ने सूर्ज से निकलने वाली शोर किर्णों का अध्यान किया है और 30 सितंबर से एक अक्टूबर के बीच के आंकडे जुटाए हैं आई ये जानते हैं क्या कहते हैं ये आंकडे दरसल सूरज हर 11 साल पर अपने तापमान का चकर बदलता है यानि 11 साल के अंतर पर सूरज की गर्मी काम याज जादा होती है जब सूरज पर जादा धब्बे सन स्पोर्ट दिखाई पड़े तो मान लेना चाहिए कि सूरज अभी गुसे में है यानि गर्म है इसे सोलर मैक्जिमा भी कहते हैं जबकि इसके उल्ट सूरज पर जब धब्बे कम दिखें या ना के बरावर दिखें तो इसे सोलर मिनीमा क होता है तो इससे अंत्रिक्ष में इलेक्रो मैगनेटिक तेज परबह निकलता है इसे सोर तूफान सोलर स्टोर्म कहते हैं काम करना बंद कर सकता है जब यह सोर तूफान बढ़ जाते हैं तो पिर्थवी के उत्तरी और दक्षे दुरूप पर नौधरन या सौधरन लाइट्स देखने को मिलती हैं इन्हें देखने के लिए लोग नौवे ग्रीन लैंड या आर्किटिक जैसे छेत्रों और देशों मे जाते हैं